माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, गणपति महोत्सव का शुभारंभ हो चुका है। बहुत से लोग अपने घरों में गणपति की स्थापना करते हैं और 10 दिनों तक पूरे श्रद्धा भाव से गणपति की पूजा अर्चना करते हैं। लेकिन अनजाने में हम कुछ ऐसी गलतियां कर जाते हैं जिससे गणपति उत्सव के प्रभाव में कमी तो आ ही जाती है, साथ ही इसके दुष्प्रभाव भी होते हैं। अक्सर श्री गणेश की प्रतिमा लाने से पूर्व या घर में स्थापना से पूर्व यह सवाल सामने आता है कि श्री गणेश की कौन सी सूंड होनी चाहिए, दाईं सूंड या बाईं सूंड, यानी किस तरफ सूंड वाले श्री गणेश पूजनीय हैं। आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि गणेश जी की दाईं सूंड वाली प्रतिमा कहाँ स्थापित करनी चाहिए और बाईं सूंड वाली प्रतिमा कहाँ स्थापित करनी चाहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। ज्ञान और बुद्धि के देवता गणेश जी सभी देवताओं में प्रथम पूज्य हैं। ये ऐसे देवता हैं जो हर प्रसंग में जीवन को शुभ लाभ की दिशा देते हैं। ये विघ्नहर्ता हैं, मार्ग की सारी अड़चनों को दूर करने वाले हैं। श्री गणेश की प्रतिमा लाने से पूर्व या घर में स्थापना से पूर्व यह सवाल सामने आता है कि श्री गणेश जी की सूंड किस तरफ होनी चाहिए। क्या कभी आपने ध्यान दिया है कि भगवान गणेश की तस्वीरों और मूर्तियों में उनकी सूंड दाईं या कुछ में बाईं ओर होती है? सीधी सूंड वाले भगवान गणेश दुर्लभ है। इनकी एक तरफ मुड़ी हुई सूंड के कारण ही गणेश जी को वक्रतुंड कहा जाता है। भगवान गणेश के वक्रतुंड स्वरूप भी दो प्रकार के हैं। कुछ प्रतिमाओं में गणेश जी की सूंड बाईं ओर घूमी होती है तो कुछ में दाईं ओर। गणपति जी की बाईं सूंड में चंद्रमा का और दाईं सूंड में सूर्य का और दाईं सूंड में सूर्य का प्रभाव माना जाता है। गणपति जी की बाईं सूंड में चंद्रमा का और दाईं में सूर्य का प्रभाव माना गया है। गणेश जी की सीधी सूंड तीनों तरफ से दिखती है। दाईं ओर घूमी हुई सूंड वाले गणेश जी हठी होते हैं। आमतौर पर ऐसी प्रतिमा घर और ऑफिस में नहीं रखी जाती है। इनको स्थापित करने पर कई धार्मिक रीतियों का पालन करना जरूरी होता है। ऐसी प्रतिमा को देवालय में स्थापित करके वहीं उनकी पूजा की जाती है। ऐसे गणेश जी का पूजन विघ्न विनाश, शत्रु पराजय, विजय प्राप्ति, उग्र तथा शक्ति प्रदर्शन जैसे कार्यों के लिए फलदायी माना जाता है। दाईं ओर घूमी हुई सूंड वाले गणेश जी सिद्धि विनायक कहलाते हैं। ऐसी मान्यता है कि इनके दर्शन से हर कार्य सिद्ध हो जाता है। किसी भी विशेष कार्य के लिए कहीं जाते समय यदि इनके दर्शन करें तो वह कार्य सफल होता है, वह शुभ फल प्राप्त होता है। बाईं सूंड वाले गणेश जी सिंहासन पर बैठे हुए गणेश जी की प्रतिमा जिनकी सूंड बाईं ओर मुड़ी हो पूजा घर में रखी जाती है। इनकी पूजा से घर में सुख, शांति व समृद्धि आती है। ऐसी मूर्ति की पूजा अस्थायी कार्यों के लिए की जाती है, जैसे शिक्षा, धन प्राप्ति, व्यवसाय उन्नति, संतान सुख, विवाह, सृजन कार्य और पारिवारिक खुशहाली।
घर के मुख्य द्वार पर गणेश जी की मूर्ति या तस्वीर लगाना शुभ होता है। यहाँ बाईं ओर घूमी हुई सूंड वाले गणेश जी की स्थापना करनी चाहिए। बाईं ओर घूमी सूंड वाले गणेश जी विघ्न विनाशक कहलाते हैं। इन्हें घर में मुख्य द्वार पर लगाने के पीछे तर्क है कि जब हम कहीं बाहर जाते हैं तो कई प्रकार की बलाएं, विपदाएं और नेगेटिव एनर्जी हमारे साथ आती है। घर में प्रवेश करने से पहले जब हम विघ्न विनाशक गणेश जी के दर्शन करते हैं तो इनके प्रभाव से यह सभी निगेटिव एनर्जी वहीं रुक जाती है, वह हमारे साथ घर में प्रवेश नहीं कर पाती। इससे घर में पॉजिटिव एनर्जी रहती है व वास्तु दोषों का नाश होता है। सीधी सूंड वाले गणेश जी। सीधी सूंड वाली मूर्ति की आराधना रिद्धि सिद्धि, कुंडलिनी जागरण, मोक्ष, समाधि आदि के लिए सर्वोत्तम मानी गई है। अक्सर संत समाज ऐसी ही मूर्ति की आराधना करते हैं। तो दोस्तों, इस गणेश चतुर्थी पे आप मूर्ति की स्थापना करना चाह रहे हैं तो ध्यान रखें कि गणेश जी की ऐसी मूर्ति लाएं जिसमें उनकी सूंड बाएं हाथ की ओर घूमी हुई हो। साथ ही गणेश जी की बैठी मुद्रा वाली तस्वीर घर में लगानी चाहिए। बैठी मुद्रा वाली आप प्रतिमा लेकर आए, गणेश प्रतिमा, इस गणेश चतुर्थी पे। तो दोस्तों, आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.